अब जो हम करेंगे, हम एक गेम बनाएंगे जिसका नाम है Pong गेम। उसके अंदर एक बॉल होगी जो कि रैंडमली मूव करेगी और जब भी वो किसी एज पे टच करेगी तो वो बाउंस बैक हो और नीचे जो है सबसे नीचे उसके ऊपर हम एक पैडल बनाएंगे कि जब, और वो पैडल जो है वो माउस के साथ मूव हो। जब भी बॉल जो है पैडल के साथ टच करे तो वो बाउंस बैक हो। हमने पैडल के अलावा किसी और जगह पे टच नहीं होने देना तो हमारी गेम ओवर हो जाएगी। अगर हम पैडल पे टच करेंगे बॉल को जो है उसको नीचे पैडल के अलावा किसी और जगह पे टच नहीं होने देते तो हमें स्कोर्स मिलेंगे। जब स्कोर एक ख़ास पॉइंट्स को पहुंच जाए तो साथ ही हमारा मैसेज आ जाए कि हमने गेम विन कर लिया। सबसे पहला जो स्टेप है हमारा वो हमारा ये है कि हमने एक बॉल इंट्रोड्यूस करानी है और उसको रैंडमली मूव कराना है। जब भी वो एज पे टच हो तो वो इस तरह से बाउंस बैक हो। इसको mblock के अंदर अब देखते हैं कि किस तरह से करेंगे। mblock में आने के बाद आपने यहाँ पे एक बॉल ऐड करनी है। यहाँ पे मैं बॉल टाइप करता हूँ और ये बॉल सेलेक्ट करके ओके प्रेस कर दिया। ये मेरे पास बॉल आ गई। अब यहाँ पे मैं इवेंट्स में जाऊँगा। मेरा ये है कि मैं जब ये बटन प्रेस करूँ, फ्लैग को क्लिक करूँ तो मेरी जो गेम है वो स्टार्ट हो जाए। तो मैं ये वाला ब्लॉक प्लेस करूँगा, व्हेन फ्लैग इज़ क्लिक्ड. अब मैंने जो है वो बॉल को कुछ एंगल देना है, किसी ख़ास एंगल पे वो जाए। इसको अभी मैं एंगल के बगैर आपको करके दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं फॉर एवर लूप प्लेस करूँगा कि मैं जो कोड इसके अंदर लिखना चाहता हूँ ब्लॉक प्लेस करूँगा, वो हमेशा मेरे पास चलते रहे। अब क्या मेरे पास चीज़ चलती रहे कि बॉल जो है वो मोशन में रहे। मैं यहाँ पे मूव टेन स्टेप्स, इसको मैं फिफ्टीन भी कर सकता हूँ। अब मैं फ्लैग को क्लिक किया है तो ये देखें ये बॉल जो है मेरे पास इन्फिनिटी लूप है, फॉर एवर हमेशा चलता रहता है। हर वक्त वो जो है पंद्रह स्टेप इस तरफ मूव करता रहता है। अब मैंने इसको बताना है कि जब एज आ जाए तो वो बाउंस करे। इसको मैंने यहाँ पे ये ब्लॉक प्लेस कर दी, फॉन एज बाउंस। अब मैं प्ले करता हूँ तो ये देखें ये जब एज पे जाता है तो मेरे पास बाउंस होता है और बाउंस होते ही साथ ही दोबारा मूव फिफ्टीन स्टेप्स करने लग जाता है। मगर आप देखें तो ये हॉरिजॉन्टली मूव कर रहा है। अब मैंने इसको कोई ख़ास एंगल देना है स्टार्टिंग में ही। जब गेम शुरू करूँ तो एक ख़ास एंगल पे इसको मूव कराऊँ कि कुछ यहाँ पे मूव करे, तो उसके लिए मैं यहाँ पे टर्न फिफ्टीन डिग्री वाला प्लेस कर देता हूँ। अब मैं रन करता हूँ तो ये देखें मेरे पास एक ख़ास एंगल पे बाउंस बैक हो रही है बॉल। कि सबसे पहले मैं कुछ एंगल देना, फिर बाद में हमेशा ये स्टेप्स चलते रहेंगे और ये बाउंस होती रहेगी। तो पहला हमारा टास्क जो है वो कंप्लीट हो गया है।